असलाम लेकुम एक पर फिर आपको इलेक्ट्रोनिक होस के यूडिव चैनल पर शामदीद कहते हैं और अमीद करता हूं कि आप हरियर से होंगे आपने जो फ्रेम देखके पैचान तो लिये ही होगा कि इसी फ्रेम में मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो अपलोड की थी जिसके अंदर मैंने आपको बताया था कि पाकिस्तान का नमबर वन मतलब टॉप अफ दे लिस्ट ब्रैंड ने एक इंस्टाग्राम पे एक पोस्ट गाई थी जिसके अंदर बताया था कि उसने के हम जो है काफी बिगस्ट करने वाले हैं तो जैसे मैंने आपको कहा था कि यहां तो उनकी सेल होगी यहां तो जो है वह रिफ्रिजर्टर लाउंच करेंगे और जैसे मैं गलत साबित नहीं हुआ कि उन्होंने जो है अपना एक रिफ्रिजर्टर लाउंच किया है जोके यह मैं पहले आपको बता दू पहले जो है इन्होंने तीन चार मेने पहले जो है यह रिफ्रिजर्टर की जो एर यह स्डिए लाउंच कि झिसके अंतर जो है क्रों में सीरीज क्रों सिरीज 117-176onder इवन अ अब टैयंश सीरी इस में 9178 और 9191 और 9193 मौडल जो इन्होंने लाउंच किये थे मैं शायद एक मौडल गलत ले रहा हूं लेकिन चोलो क्रेक्शन हो जाएगी मैं नीचे मैं टेक्स का लगा दूँगा तो इसके बाद जो है मौडल जो है आता है 91999 यानि के 91999 जो इन्होंने मौडल लाउंच किया इवंटे प्लस से विर में तो जैसे कि मेरे चैनल पर टॉप आफ दे लेस्ट जो वीडियो चाली है 9191 इवंटे प्लस से रिफ्रेजर्टर की जो है वो चल रही है तो इस साल जो है डॉलन्स ने जो है अपने रिफ्रेजर्टर में बहुत ही यूनिक चीज जो कि मुझे ब रूट एंड वैजी टेबल जो है फ्रेश रहेंगे कॉंपनी क्लेम करती है और डॉलन्स जो है बहुत थी नमानी जानी और मैं लगे पक्स्तान का नमबर वन ब्रेंड है इस नोट स्पोंसर बाइस डॉलन्स डॉलन्स का मैं रेव्यू देता हूं और काफी अच्छा 999 जो के इनका जो है कहना है कि यह जो है बिगर्स फेजेटर ऑफ दा इयर है और यह नहीं मुझे पता कि वह कौन सा एयर है 2020 यह है 2021 है तो मैं आपको जो है आप मुलाइजा कर भी सकते हैं हमारी सक्रीन पर जो के डॉलन्स ने जो फेजेटर लॉच की है 91999 भूग तो यह आप देख सकते हैं वीडियो आई होप के यह आपको वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हाँ इन्शाल्ला मैं जल्धी इन्शाल्ला फॉस्ट यहीं चाहिए लोगा जिसके नदर आपको 91999 की जो है रिवीव वीडियो मिलेगी वारे चानल को सब्सक्राइब कर दीजेगा और बेल आइकोन को जुरूर दुपार दीजेगा तांके आपको आने वाली न्यू वीडियो की अपडेट मिल जाए अला फिस फिर मिलेंगे कि शेवर्वर के साथ अपना और अपने प्यारों का हया रखेगा फी माने ला